Hello friends, welcome back to my channel Divya kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से घर पे ही आप अपने Nails कैसे ग्रोथ कर सकते हो, Nails बढ़ा सकते हो वो बताऊंगी। तो अगर आपके Nails सही तरीके से बढ़ते नहीं हैं तब भी आप इस remedy को यूज़ कर सकते हो। घर ही के सामान से बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने जैसे एक्सटेंशन करवाते हैं ना उसी तरीके से Nails बढ़ा सकते हो नेचुरली। ये आपको कोई हार्म भी नहीं करेगा। एक्सटेंशन आप करवाते हो तो क्या होता है, कभी Nails टूट जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा रैशेज हो जाते हैं स्किन में और हाथों में। इसीलिए आप बहुत ही आसान तरीके से नेचुरली अपने बहुत ही ईजी वे में बिल्कुल फास्टर ग्रो कर सकते हो Nails. तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरी वीडियोस होंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो हम बनाना स्टार्ट कर देते थे remedy आपको किस तरीके से यूज़ करनी है। तो सबसे पहले तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बाउल लिया है। तो बाउल में सबसे पहले डालेंगे हम गर्म पानी। गर्म पानी मैंने उतना ही लिया है जितना आप इसमें हाथ डाल सको पानी के अंदर और रख सको पानी के अंदर हाथों को। तो ये मैंने सबसे पहले गर्म पानी ले लिया। तो आपको गर्म पानी थोड़े से बड़े कटोरे में ले लेना है और फिर इसमें आप आपको Nails डालने हैं, मतलब हाथ डालने हैं आपको अच्छे तरीके से, जहाँ जहाँ तक आपके Nails की ग्रोथ है ना वहाँ वहाँ तक आपको डालना है। तो मैं इस तरीके से डिप कर दूँगी। तो आप ये देख सकते हो जहाँ तक भी इस तरीके से उंगलियों को आपको डिप कर देना है ताकि Nails अच्छी तरीके से साफ़ हो सकें। क्योंकि क्या होता है, Nails हमारे तभी ग्रो करते हैं तब बिल्कुल हाइजीन रहता है, साफ़ रहते हैं बिल्कुल Nails, तभी ये ग्रोथ जल्दी होते हैं। Nails सभी की ग्रो होते हैं बट क्या होता है टूट जाते हैं वो जल्दी से। इसीलिए मैं आपको पूरे इस वीडियो में आपको बने रहना है, मैं आपको पूरी चीज़ें बताऊंगी किस तरीके से आप ग्रोथ कर सकते हो और किस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से इनको वाइट भी रख सकते हो Nails को। और आपको ना मैं इस चीज़ का बता देती हूँ, जब भी आप Nails अपने आप को बढ़ाना हो तब आपको ना Nails को सबसे पहले शेप देना है और फिर उसके बाद बढ़ाना है। क्योंकि क्या होता है ना, Nails बढ़ तो सभी के जाते हैं बट अगर आप शेप नहीं देते हो ना तो वो अच्छे नहीं लगते हैं और कहीं से बड़े हो जाते हैं कहीं से छोटे हो जाते हैं Nails. तो आपको शेप भी देते रहना चाहिए। और साथ साथ में आप जब भी आप Nails बढ़ाओ तब आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको ना पूरे हाथों के Nails नहीं बढ़ाने हैं। अगर आप स्टडी करते हो तब आपको ना लिखना भी रहता है पेन वैन से, इसीलिए मैंने ना दो Nails नहीं बढ़ाए हैं, दो उंगलियों के। इस तरीके से भी आपको ध्यान रखना है इन चीज़ों का भी। तो ये मैंने आप देख सकते हो लिया है लहसुन। लहसुन ना ग्रोथ करवाने में बहुत ही अच्छे से मदद करते हैं Nails को। तो मैंने दो लहसुन लिए हैं, तो इस तरीके से दो कलियाँ मैंने लहसुन की ले ली हैं। तो ये देख सकते हो कितने आसान तरीके से Nails बड़े रहते हैं ना, तो सबसे अच्छा इसका फ़ायदा ये रहता है कि हम कुछ भी लहसुन वहसुन तो आराम से छील लेते हैं दो सेकंड में ही और बहुत ही आसान तरीके से छिल भी जाता है। ये बढ़ाने में बहुत ही मदद करते हैं Nails. तो इस तरीके से आपको इस तरीके से ले लेना है लहसुन की दो कलियाँ। तो अभी मैंने कलियों को इस तरीके से आपको देख सकते हो प्लेट में रख लिया और अब इसको ना अच्छे तरीके से इस तरीके से कूट लेना है आपको। ज़्यादा भी इसको आपको नहीं इस तरीके से क्रश करना है, थोड़ा सा आपको इसको कूट लेना है और फिर इसको ना Nails के ऊपर अच्छे तरीके से अप्लाई करना है। तो अच्छे तरीके से अप्लाई करेंगे। मैंने पूरे हाथों के Nails इसलिए नहीं बढ़ा रखे क्योंकि मैं भी स्टडी भी करती हूँ, इसलिए मेरे को ना कुछ लिखना विखना भी रहता है ना पेन या पेंसिल से, तो वो अच्छे तरीके से पकड़े नहीं जाते हैं। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है।
और अगर आप नॉर्मल हो, अगर आप स्टडी नहीं करते हो, पढ़ाई वढ़ाई नहीं करते हो, तो आप पूरे Nails बढ़ा सकते हो। इससे बहुत ही फास्टर ग्रोथ होती है Nails की, आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। और मैं आपको रिकमेंड करूँगी तब भी, जब भी आप Nails बढ़ा रहे हो ना, तब आपको ना नेल पेंट लगा लेनी चाहिए हाथों में, नाखूनों में, क्योंकि ये क्या करता है कि उसको थोड़ा सा मजबूत रखता है नाखूनों को, वो टूटते नहीं हैं। और साथ साथ में ना आपके नाखूनों को सेफ भी रखता है, क्योंकि क्या होता है ना, जब भी हम लोग नेल पेंट नहीं लगाते हैं, ज़्यादातर मेरे साथ यही होता है, अगर आप नहीं लगाते हो ना नेल पेंट तो वो हमारा बिल्कुल ध्यान Nails में जाता है और वो ना कुछ भी काम आप करते हो ना तो वो टूटने का डर रहता है। बट अगर आपको आपको बढ़ाना है Nails तो आपको एक हफ्ते तक तो ना नेल पेंट लगा लेनी चाहिए, क्योंकि नेल पेंट से थोड़ा सा मजबूत भी रहते हैं Nails और ये बढ़ने में भी बहुत मदद करती है नेल पेंट। तो अगर आप नेल पेंट लगा के भी रखते हो तो आप रख सकते हो बहुत ही ईजी वे में। इस टाइम मैंने ना इसको स्किप किया है नेल पेंट क्यों, क्योंकि मुझे स्कूलिंग है मेरी, तो इसीलिए मेरे को ना स्कूल भी जाना रहता है और नेल पेंट अलाउड नहीं है। तो इस तरीके से ये देख सकते हो अच्छी तरीके से। अगर आप स्कूल कॉलेज जाते हो तो आप नेल पेंट रहने दे सकते हो, नहीं तो आप नेल पेंट लगा सकते हो नॉर्मली। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो, अच्छी तरीके से आपको लगा लेना है। तो मैं अच्छी तरीके से रब कर रही हूँ इस तरीके से। लहसुन को आना आपको अच्छी तरीके से इस तरीके से नाखूनों में लगा लेना है, क्योंकि क्या होता है जो भी इसका रस होता है ना, वो जूस होता है लहसुन का, वो बिल्कुल अच्छे तरीके से Nails को बढ़ाने में मदद करता है। और मेरे को वीडियो में आपको ज़्यादा भी बताना पड़ रहा है, बोलना पड़ रहा है, क्योंकि सभी चीज़ें की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। जो भी आप चीज़ अप्लाई कर रहे हो ना, उससे पहले उसकी इन्फॉर्मेशन भी होनी चाहिए। तो अब इसको आपको नाखूनों में लगा लेना अच्छी तरीके से और इसको 20 मिनट के लिए रखना है नॉर्मली लहसुन को लगाकर। ये मैंने सरसों का तेल ले लिया है, ये इस तरीके से देसी तरीके से मैंने ना जुगाड़ कर रखा था और इसको बॉटल में रख रखा था तेल को। ये सरसों का तेल है, बिल्कुल देसी, ये घर वाला जो तेल होता है ना वही वाला मैंने लिया है। तो इसकी इस तरीके से थोड़ी सी ड्रॉप लेंगे और फिर ना मैंने 15 से 20 मिनट के लिए तो लहसुन को रख दिया था। अभी मैंने हाथों को धुला नहीं है, 20 मिनट तक आपको लहसुन को रखना है और फिर आपको ना इस तरीके से सरसों का तेल लगाना है। इससे क्या होगा, ग्रोथ बहुत ही फास्टर होगी और Nails आपके मजबूत होंगे, टूटेंगे नहीं। तो ये बिल्कुल नाखूनों को सॉफ्ट भी रखेगा, बहुत ही अच्छे रखेगा। और अगर आपको आपके अगर नाखून नाखून जो हैं, Nails हैं जो वाइट नहीं रहते हैं, तब भी उसमें मदद करेगा वाइट रखने में भी। तो इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से मसाज कर लेनी है सरसों का तेल लगाने के बाद। तो मैं अब आपको पूरे स्टेप्स बता देती हूँ, समझा देती हूँ, अगर आपको समझ में नहीं आया तो। सबसे पहले तो आपको ना पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में रखना है और इसको मसाज करनी है, गंदगी निकालनी है, हाइजीन करना है, पूरा हाइजीनिक करना है हाथों को, Nails को। और फिर आपको पाँच मिनट के बाद आपने गर्म पानी में रख लिया ना, उसके बाद आपको मसलना है। और फिर थोड़ी देर रुकने के बाद, पाँच दस मिनट रुकने के बाद आपको लहसुन से मालिश कर लेनी है Nails की। और फिर बीस मिनट तक लहसुन को रखने के बाद आपको फिर इस तरीके से सरसों का तेल लगा लेना है नाखूनों पे और फिर नाखूनों पे सरसों के तेल की मसाज करनी है। और उसके बाद ये देख सकते हो मसाज वसाज हो चुकी है, तो मैं हाथों में भी लगा लेती हूँ सरसों का तेल, क्योंकि सरसों का तेल ऐसी देसी चीज़ है ना जिससे आपके हाथ अगर ड्राई भी हो ना तो वो भी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो अभी हाथों में कुछ ज़्यादा चिपचिपा लग रहा था और अब गर्मियों का मौसम भी आ चुका है, तो मैंने सोचा इसको सरसों के तेल को हटा दिया जाए, तो इसीलिए मैं साइड साइड में जो हाथों में मैंने लगा रखा है ना, एक्स्ट्रा मैंने ऑयल निकाल दिया है।
तो इस तो एक्स्ट्रा ऑयल मैंने केवल हाथों से निकाला था, Nails से नहीं निकाला है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी इस तरीके से एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस remedy को। तो अब ये जो मैंने सरसों का तेल लगाया ना, उसको भी आपको आधे घंटे के लिए रखना है और फिर आपको हाथों को ना साबुन से या कोई भी सोप से वॉश कर लेना है। तो इसको तो आधे घंटे के लिए रखेंगे और फिर वॉश कर लेंगे। तो अगर आपको इस तरीके से Nails की ग्रोथ जल्दी चाहिए तो इसको अपना हफ्ते में तीन बार कीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।